Madhya Pradesh में मौसम का मिजाज बदल गया है। शुक्रवार सुबह भोपाल समेत प्रदेश के कई स्थानों पर बादल छाए हुए और हल्की बूंदाबांदी हुई, जिससे मौसम काफी सुहाना हो गया है। इसके साथ ही ठंडक भी बढ़ गई है। हालाँकि अगले कुछ दिनों तक मौसम में बदलाव होने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग ने कई इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और ओले गिरने की आशंका जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी भोपाल, उज्जैन, सागर, ग्वालियर संभाग समेत इंदौर, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी, खरगोन, धार में बारिश होगी। मौसम विभाग का अनुमान है कि 15 दिसंबर तक यह सिलसिला जारी रह सकता है। बारिश के साथ ही प्रदेश में पारा तेजी से गिरेगा। अगले कुछ दिनों में शीतलहर की भी चेतावनी जारी की गई है। अगले तीन चार दिनों तक बादल छाए रहने के आसार मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी सहित प्रदेश के कई स्थानों पर अगले तीन चार दिनों तक बादल छाने का दौर चलेगा। इस दौरान कहीं ओले भी गिर सकते हैं। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में ऊपरी हवा के चक्रवात बने हुए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक Madhya Pradesh के मौसम में आने वाले दो दिन तक उतार चढ़ाव होगा। इंदौर और उज्जैन में बारिश होने की संभावना है।
पिछले 24 घंटे में प्रदेश में हमको उज्जैन संभाग है, भोपाल संभाग है और खासकर ये जो इंदौर संभाग है, यहाँ पे हमको रेन मिली है। और अगले 24 घंटे में पूरा पश्चिमी Madhya Pradesh और पूर्वी Madhya Pradesh का बुंदेलखंड वाला इलाका है, दमोह, टीकमगढ़, छतरपुर, यहाँ पे भी हल्की से मध्यम गरज चमक के साथ होगी, कहीं कहीं ओले भी गिर सकते हैं। और साउथ ईस्ट अरेबियन सी में लो पार बना हुआ है, इस कारण से प्रदेश में नमी आ रही है और तापमान बढ़े हुए हैं और नमी आने के कारण से ये वर्षा की संभावना हल्की से मध्यम बनी हुई है प्रदेश में। दो तीन दिन ये एक्टिविटी प्रदेश में रहेगी वर्षा की, इसके बाद निकल जाएगा, फिर तापमान सोलह तारीख से गिरावट आएगी। और ख़ासकर जब ठंडी हवा आने लगती है नॉर्थ ईस्ट से सूखी, तभी तापमान में गिरावट आती है और धीरे धीरे क्रमशः सोलह तारीख के बाद तापमान में गिरावट आएगी। फिलहाल प्रदेश में ये हल्की फुल्की वर्षा बनी रहेगी, तापमान में बढ़ोतरी रहेगी, न्यूनतम तापमान लगभग बढ़े होंगे और अधिकतम तापमान सामान्य सामान्य के आसपास रहेंगे।
भोपाल से मोहम्मद सलमान की रिपोर्ट।